हेलो दोस्तों, Investing with Prem चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के दिन मैं आपके लिए जो है दो ऐसे पेनी स्टॉक लेके आया हूँ जो कि हाई ग्रोथ के हाई ग्रोथ पेनी स्टॉक है और जिन पे जो डेप्ट जो है वो बिल्कुल भी कम है, यानी बिल्कुल बहुत ही कम डेप्ट है और इनमें जो है प्रमोटर का जो स्टेक है वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना हुआ है। तो इनको जो मैं वन बाई वन करके आपके साथ डिस्कस करूँगा, लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर हिट करें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की जो हमारी पहली कंपनी है, यह कंपनी जो है वो मैन्युफैक्चरिंग एंड सेलिंग करती है यूपीवीसी पाइप्स एंड फिटिंग्स का। और इस कंपनी का जो प्रोडक्ट है वो भी आप नोट कर सकते हैं, जिसमें ये कंपनी जो होती है मैन्युफैक्चरिंग करती है। जैसे यूपीवीसी जो है कॉलम पाइप्स हो गए, यूपीवीसी जो है प्रेशर पाइप्स हो गया, यूपीवीसी प्लम्बिंग पाइप हो गया एंड फिटिंग्स हो गया, सीपीवीसी जो है प्रेशर पाइप्स एंड फिटिंग्स हो गया, S W R pipes and fittings हो गया, यूपीवीसी केजिंग पाइप्स हो गए, पीवीसी सॉल्वेंट सीमेंट्स हो गया, गार्डन होज पाइप्स हो गए, सक्शन होज पाइप्स हो गए। और इस कंपनी की जो है मैन्युफैक्चरिंग जो फैसिलिटी है वो जो है 62,000 स्क्वायर फीट एरिया में जो है वो फैली हुई है, जिसकी की प्रोडक्शन कैपेसिटी जो है वो 17,700 मीट्रिक टन्स पर एनम है। और इस कंपनी की जो प्रोडक्ट है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, उनकी पिक्चर्स यहाँ पे देख सकते हैं किस किस तरह के, जैसे यूपीवीसी कॉलम पाइप्स हो गया, ठीक है, ये column pipe and pipe accessories हो गई, ठीक है, यूपीवीसी प्रेशर पाइप्स कैसा होता है वो ये देखिए, यूपीवीसी प्रेशर पाइप्स फिटिंग्स हो गई, ठीक है, और यहाँ पे यूपीवीसी पाइप्स एंड फिटिंग्स में आ गया, ठीक, और उसके बाद इसमें आता है S W R pipes and fittings हो गई, यूपीवीसी केजिंग पाइप्स हो गए, ठीक है, और ये U P V C, P V C, C P V C solvent cements हो गया, ठीक, और इसमें गार्डन होज पाइप्स आ गया यहाँ पे, और इसमें जो है सक्शन होज पाइप हो गया, और ये H D P E pipes हो गया, और यहाँ पे इरिगेशन इक्विपमेंट्स है, ये सारे जो हैं ये मैन्युफैक्चर करती है। और इस कंपनी की जो है ग्रोथ भी आप नोट कर सकते हैं, जिसमें इसकी compounded sales and compounded profit growth आप चेक कर सकते हैं, जहाँ सेल्स ग्रोथ जो है 10 साल में जो है 11% के हिसाब से बढ़ रही है और 5 साल में जो है वो 14% के हिसाब से बढ़ रही है, 3 साल में जो 23% के हिसाब से सेल्स ग्रोथ बढ़ रही है। लेकिन टीटीएम में यानी अभी के टाइम की जो है वो थोड़ी माइनस में रह रही है 7% के हिसाब से। और इसकी जो है कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ भी आप चेक कर सकते हैं, ये जो है 10 साल में जो 46% के हिसाब से बढ़ रही है और 5 साल में 26% के हिसाब से बढ़ रही है, 3 साल में 68% के हिसाब से बढ़ रही है। लेकिन टीटीएम के प्रॉफिट ग्रोथ आप चेक कर सकते हैं 2042% के हिसाब से जो बढ़ रही है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छे जो है ग्रोथ है। और ये जो 4 डिजिट में है। और इसका जो एक महीने के चार्ट में आप देख सकते हैं, इसने जो है 5% के जो है निगेटिव रिटर्न बना के दिया हुआ। वहीं एक साल के चार्ट में आप देख सकते हैं इसने जो है 25% के जो है पॉजिटिव रिटर्न बना के दिया हुआ। वहीं 5 साल में जो है इस कंपनी ने जो है कितने लगभग 1596% यानी 1600 के जो है पॉजिटिव रिटर्न बना के दिया हुआ है। यानी कि अगर 5 साल पहले किसी ने भी इसमें 1 लाख इन्वेस्ट किया होता तो आज के टाइम पे उसका पैसा जो है 17 लाख हो चुका होता है। यानी इसने जो अपने इन्वेस्टर का जो है पैसा कई गुना तक बना के दिया हुआ है इसने। और ऑल टाइम का इसका देख सकते हैं जो कि कितना है 1200% के जो है इसके जो है पॉजिटिव रिटर्न रहे हैं। और इसका जो है फंडामेंटल भी चेक कर सकते हैं। यह जो एक माइक्रो कैप की कंपनी है जहां इसका मार्केट कैप जो मात्र 317 करोड़ का मार्केट कैप है, वहीं पीई रेशियो इसके कितना 76.7 है और इसका इंडस्ट्री पी 53.91 है, जो कि अपने इंडस्ट्री पी से ये अभी बहुत थोड़ा महँगे वैल्यूएशन पे है इस टाइम पे, ठीक है। तो और पीबी रेशियो इसका कितना चल रहा है, थर्टीन पॉइंट सेवेंटी थ्री, और डेप्ट इक्विटी कितना है, जीरो पॉइंट फोर्टी टू। ये हमेशा एक के नीचे होना चाहिए, जो कि यहाँ पे है, यानी डेप्ट को लेकर इस कंपनी में किसी भी तरह की दिक्कत की बात नहीं होने वाली है। आर ओ ई इसका जो है seventeen point thirty four percent है, अर्निंग पर शेयर इसका जो है ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइन है और डिविडेंड यील्ड अभी इसकी कुछ नहीं है क्योंकि कंपनी बहुत छोटी है, और बुक वैल्यू इसकी 1.62 है और फेस वैल्यू इसकी एक है, यानी कंपनी ऑलरेडी स्प्लिट दे चुकी है, आने वाले टाइम में कोई स्प्लिट नहीं देगी। और इसका जो है प्रॉफिट चेक कर सकते हैं ईयरली वाइज, जो कि इसका जो है जहां 2020 में जो है कितना 38 लाख का इसका प्रॉफिट हुआ करता था, वहीं अभी के टाइम जो है यानी 2023 में बढ़ के कितना 2 करोड़ का प्रॉफिट होने लगा है। और इसका जो है रेवेन्यू भी चेक कर सकते हैं, रेवेन्यू में भी आप देख सकते हैं इसमें भी अच्छी ग्रोथ आई है, जहां 2020 में इसके रेवेन्यू, रेवेन्यू जो है वो 46 करोड़ का था, वहीं 2023 में बढ़ के कितना 86 करोड़ का ये हो चुका है। और कंपनी की जो है बैलेंस शीट भी आप चेक कर सकते हैं, जिसमें आप रिजर्व्स देख सकते हैं, जहां 2020 में इसके पास कितना जो है 4.66 करोड़ के रिजर्व्स हुआ करते थे, वहीं अभी के टाइम पे ये कितने हो चुके हैं 8.84 करोड़ के जो है इसके पास रिजर्व्स हैं। और वहीं इसके पास जो बोरोइंग है वो कितनी है, 10 करोड़ की इसके पास बोरोइंग है। और इसका जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप नोट कर सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं इसमें प्रमोटर का जो स्टेक है वो कितना है, वो मैक्सिमम बना हुआ है, जो कि 73.78% जो इसमें प्रमोटर बने हुए हैं, और बाकी का जो स्टेक है वो 26.22% जो है वो पब्लिक के पास है। और इसमें जो अभी एफ आईज और डी आईज का इसमें किसी तरह का कोई जो है स्टेक नहीं है, क्योंकि कंपनी अभी जो है काफ़ी छोटी है। तो इन्वेस्टमेंट के लिए भी ये कंपनी बहुत ही शानदार है। जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं इसका नाम है जो है कैप्टन पाइप लिमिटेड, जो कि इस टाइम पे उन्नीस रुपये बीस पैसे पे इस टाइम ट्रेड कर रही है। तो इन्वेस्टमेंट के लिए कंपनी बहुत ही अच्छी रहेगी और इसको भी जो अपने वॉच लिस्ट में आप ऐड करके रख सकते हैं। आज की जो हमारी दूसरी कंपनी, यह कंपनी जो है प्रोड्यूसर है प्लास्टिक मोल्डेड फर्नीचर की, और ये मैन्युफैक्चरिंग करती है चेयर्स, टेबल, क्रेट्स, बीन्स इत्यादि के, यानी ये सब चीज़ें जो है प्लास्टिक से बनी हुई जो भी ऐसे प्रोडक्ट हैं वो ये जो है मैन्युफैक्चर करती है। जो कि आप इसको यहाँ पे भी देख सकते हैं, जैसे इनके इसमें जो है ये बीन्स हो गए, ठीक है, ये यहाँ पे नोट कर सकते हैं। ये सारे जो है इनके प्रोडक्ट्स हैं जो ये बनाते हैं। ये देखिए टेबल सीरीज़ में आ गए, ठीक है, लग्जरी प्लास्टिक आर्म्स आ गई जो ये यहाँ पे शो कर रही है ये वाली, ठीक है ना। और ऐसी यहाँ पे जो है ऑक्सी सीरीज़ में आ जाती है ये वाली, ठीक। ये सारे यहाँ पे इसके फर्नीचर्स हैं। ये प्लास्टिक फर्नीचर में आ गए, कंफर्ट प्लास-, प्लास्टिक आर्म चेयर हो गई ये वाली, ठीक है। और इस तरीके की विदाउट आर्म चेयर हो गई, ये भी आप नोट कर सकते हैं जो कि यहाँ पे है, ठीक है। और इसके कुछ ही और प्रोडक्ट भी, जैसे कि ये क्या करती है, इंडस्ट्रियल क्रेट्स भी बनाती है, जो कि ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। इंडस्ट्रियल क्रेट हो गई, फ्रूट एंड वेजिटेबल क्रेट्स हो गई, जो कि ये यहाँ पे शो हो रही हैं। ये सारी चीज़ें भी ये मैन्युफैक्चर करती है। यहाँ पे देखिए प्लास्टिक के टेबल एंड ट्रॉली हो गई, ठीक है। और ये यहाँ पे बेबी चेयर्स हो गई, ठीक है, पटला स्टूल्स हो गए, हैं, और ये comfort chair, without arm chair, ये सारे जो प्रोडक्ट हैं प्लास्टिक से बने हुए हैं और ये जो है ये कंपनी जो है मैन्युफैक्चर करती है और इसका मेन बिजनेस भी यही है, जिसमें ये देखिए आप इटालिका वेस्ट वीन्स हो गए, ये सारी चीज़ें मैन्युफैक्चर करती है। और इस कंपनी की जो है ग्रोथ आप देख सकते हैं, इस ये जो है हाई ग्रोथ की कंपनी है, जो कि आप यहाँ पे भी नोट कर सकते हैं। इस कंपनी की जो है compounded profit and sales growth आप चेक कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे सेल्स ग्रोथ आप देखिए दस साल की बारह परसेंट से बढ़ रही थी, पाँच साल की तीन परसेंट से, तीन साल की देखिए आप इक्कीस परसेंट से, और टी टी एम की देखिए आप सेवनटीन परसेंट से जो अभी भी बढ़ रही है, यानी बहुत ही अच्छी ग्रोथ इसमें आ रही है। वहीं प्रॉफिट ग्रोथ आप चेक कर सकते हैं, दस साल की अठारह परसेंट से बढ़ रही थी, पाँच साल की जो माइनस में गई थी जो कि बीस परसेंट माइनस में गया, वहीं तीन साल की जो फिफ्टी सेवन परसेंट से बढ़ रही है। और टी टी एम की आप देखिए दो सौ तीस परसेंट से, यानी इसकी सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ जो है, यानी इसकी जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बहुत ही अच्छे नंबर से जो है बढ़ रही है। और इसका जो स्टॉक प्राइस ये जी आर पी आप देख सकते हैं एक साल का फिफ्टी नाइन परसेंट से जो है ये ग्रो कर रहा है। और इसका जो है एक दिन के चार्ट में आप देख सकते हैं इसने जो है लगभग तीन परसेंट, लगभग साढ़े तीन सौ ज़्यादा के जो है पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए। वहीं एक हफ्ते में देखिए आप इसने कितना जो है चौदह परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए हुए हैं और एक महीने में इसने कितना दिया हुआ है सत्ताईस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए हुए हैं। और एक साल के चार्ट में आप देख सकते हैं इसने जो सिक्सटी थ्री परसेंट के जो है पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए हुए हैं। पाँच साल के जो है चार्ट में देख सकते हैं सेवेंटी टू परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न है और ऑल टाइम में आप देख सकते हैं आठ सौ पंद्रह परसेंट के जो इसने पॉजिटिव रिटर्न बना के दिए हुए हैं अपने इन्वेस्टर्स को। और इस कंपनी के जो है फंडामेंटल भी चेक कर सकते हैं, जो कि आप देख सकते हैं इसका जो मार्केट कैप है मात्र तीन सौ सात करोड़ का, यानी कि ये भी जो है माइक्रो कैप की कंपनी है। और इसका जो पीई रेशियो वो सेवेंटी टू पॉइंट फिफ्टी है, जबकि इसका इंडस्ट्री पी कितना है फिफ्टी फाइव पॉइंट सिक्सटी वन है। यानी अभी के टाइम जो अपने इंडस्ट्री पी से जो महंगे वैल्यूएशन पे मिल रहा है ये, क्योंकि अब ये थोड़ा महंगे वैल्यूएशन पे जा चुकी है कंपनी, ठीक है। पीबी रेशियो इसका जो है फोर पॉइंट ट्वेंटी सेवन है और डेप्ट टू इक्विटी आप इसका चेक कर सकते हैं जीरो पॉइंट ट्वेल्व, यानी ये बहुत ही कम कर्ज वाली कंपनी है, यानी इस पर ना के बराबर कर्ज आप मान सकते हैं। और कर्ज को लेकर कभी भी इस कंपनी में कोई दिक्कत वाली बात नहीं होने वाली है। आर ओ ई इसका जो है फाइव पॉइंट नाइन्टी थ्री परसेंट है, अर्निंग पर शेयर इसका जीरो पॉइंट एटीन है, डिविडेंड यील्ड अभी कुछ नहीं है, कंपनी बहुत छोटी है। बुक वैल्यू इसकी थ्री पॉइंट जीरो सिक्स है और फेस वैल्यू इसकी एक है, यानी कंपनी जो है ऑलरेडी स्प्लिट दे चुकी है, आने वाले टाइम में कोई स्प्लिट नहीं देगी। इसके जो है प्रॉफिट्स भी आप देख सकते हैं, जहाँ इसको जो है दो हज़ार बीस में कितना अस्सी लाख का प्रॉफिट होता था, वहीं दो हज़ार तेईस में ये कितना तीन करोड़ का इसको जो है प्रॉफिट होने लगा है। और इसका जो है रेवेन्यू भी चेक कर सकते हैं, जहाँ इसका जो रेवेन्यू है वो जो दो हज़ार बीस में जो है उनचास करोड़ का था, वहीं दो हज़ार तेईस में बढ़ के कितना पिचासी करोड़ का इसका रेवेन्यू हो चुका है। और इस कंपनी की जो है बैलेंस शीट भी आप चेक कर सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं इस कंपनी के पास रिजर्व्स जो है वो दो हज़ार बीस में जो है कितना 36.80 करोड़ के रिजर्व्स थे 2020 में, वहीं अभी के टाइम यानी 2023 में बढ़ के कितने हो गए ये 48.31 करोड़ के रिजर्व्स इसके पास जो हो चुके हैं। और वहीं इसके पास जो बोरोइंग है वो कितनी है 8.56 करोड़ की, या और ये लगातार देख लीजिए कंटिन्यूसली जो है ये कम होती जा रही है, यानी अपने जो कर्जे को ये कंपनी जो है लगातार कम करती जा रही है। और ये जो कि एक इस किसी भी कंपनी के लिए एक बहुत ही अच्छा साइन होता है, ठीक है। और इसमें जो है प्रमोटर होल्डिंग्स भी आप चेक कर सकते हैं, इसके जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो जो है इसमें आप देख सकते हैं, इसमें जो प्रमोटर का जो स्टेक है वो है fifty point zero nine percent इसमें प्रमोटर बने हैं जो कि सबसे ज़्यादा है।
एफ ने भी इसमें अपना स्टेक जो बनाया है वो पिछले दो क्वार्टर से बढ़ाया है, ये आप नोट कर सकते हैं। और अभी के टाइम एफ के पास जो है zero point zero eight percent का स्टेक है जो कि एफ बढ़ा रही है। यानी कि अगर एफ इसमें स्टेक बढ़ा रही है तो ज़रूर उसमें कुछ बात होगी जिस वजह से वो इसमें अपना स्टेक बढ़ाती जा रही है, यानी कि कंपनी कुछ अच्छा काम कर रही है। डी का स्टेक जो इसमें कितना है zero point six four percent है और पब्लिक का स्टेक जो है इस पर forty nine point nineteen percent है इसमें। तो इसमें एक चीज़ आप नोटिस कीजिएगा, अगर इतनी छोटी कंपनी में एफ आई और डी आई भी जो है वो शामिल है तो ये चीज़ आप समझ सकते हैं कि यानी कि कंपनी में कुछ तो अच्छा है जिस वजह से एफ I D I भी जो है इतनी छोटी कंपनी में जो इन्वेस्ट कर रहे हैं। वरना इतनी छोटी कंपनी में कभी भी कोई F I D I institution वाले जो है वो जल्दी इन्वेस्ट नहीं करते हैं जब तक कि कोई जो है स्मॉल कैप या मिड कैप में नहीं चली जाती कोई भी कंपनी, ठीक है ना। तो कंपनी का काम यहाँ पर बहुत ही अच्छा है, इसमें प्रमोटर भी अच्छे बने हुए हैं और आने वाले टाइम में इसकी जो प्रोडक्ट है उनकी डिमांड मार्केट में बहुत ही ज़्यादा रहने वाली है। तो जिस कंपनी की हम बात करें इस कंपनी का नाम है P I L Italica lifestyle limited, ठीक है। और ये कंपनी भी जो है इन्वेस्टमेंट के इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ही अच्छी है, इसको भी अपने रडार पे आप रख सकते हैं। और इन दोनों कंपनियों में किसी भी तरीके का मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल करने का रिकमेंडेशन नहीं है। इसमें अगर आप कुछ भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो अपना जो है खुद का जो है रिसर्च करके कीजिएगा, अपने खुद के रिस्क पे कीजिएगा और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह लेने के बाद ही कीजिएगा। मैं सेबी द्वारा रजिस्टर कोई भी इन्वेस्टर एडवाइज़र नहीं हूँ और मेरे द्वारा जो ये वीडियो बनाई गई है ये सिर्फ जो है एजुकेशनल पर्पज़ से बनाई गई है, ठीक है ना। तो इसको किसी भी तरीके का कोई आप रिकमेंडेशन ना समझिएगा बाई या सेल करने का, ठीक है। अगर आपको मेरे द्वारा ये दी गई इन्फॉर्मेशन जो है वो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर आज की वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.